कि यहाँ से देखो एक तो आपको दियो फंक्शन है सॉल्यूशन में, वो ही है कि दो फंक्शन आपको दिए हुए हैं तो उनके एल्जेब्राइक चीज़ों के बारे में आप डिस्क्राइब करो, ठीक है, यही है। तो यहाँ से यहाँ पे देखो f of x equal to यहाँ पे है अंडर रूट जी एक्स और यहाँ से क्या है जी एक्स और यहाँ से क्या है एक्स, यहाँ तक ठीक है सब कुछ। अब देखो यहाँ पे क्या है, तो यहाँ से आपके लिए देखो तो पहली चीज़ें हमें तो वही बात करनी है, अलजेब्रा हमें फाइंड आउट करना है। तो पहला पॉइंट है वो आपका क्या है भाई, एफ ऑफ जी एक्स निकालो। तो इसके लिए हमें पता भी क्या करेंगे, एफ ऑफ यहाँ से कि दो फंक्शंस की क्या करा दो भाई, कपलिंग कराओ भाई। कैसे कराएंगे, पहले तो वो क्या होता है ऐड हो जाते हैं, ठीक है, फिर वो दोनों अलग अलग भी हो जाते हैं क्योंकि नहीं बनती है ना कुछ समय बाद में। ये आएगा जी एक्स, यहाँ से क्या आएगा एफ एक्स, एफ एक्स क्या है भाई अंडर रूट में एक्स है प्लस का यहाँ पे एक्स है, ये हो गया। अब इसी में देखो सेकंड में, यहाँ पे सेकंड में एफ ऑफ माइनस का जी एक्स फाइंड आउट करो। तो यहाँ से देखो एफ ऑफ एक्स और इसको क्या लिखो, ये एफ ऑफ एक्स माइनस का जी एक्स ये लिखो। तो यहाँ से क्या कर दोगे आप कि यहाँ पे लिख दोगे भाई अंडर रूट एक्स माइनस का एक्स, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपको पूछा मल्टीप्लीकेशन थर्ड में, अब दोनों को लाओ और मल्टीप्लीकेशन कराओ, ठीक है। इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन आपके लिए क्या होने वाला है दोनों फंक्शंस का, तो दोनों फंक्शंस के लिए मल्टीप्लीकेशन में एफ ऑफ और ये है यहाँ से इन दोनों की यहाँ पे इस तरीके से, और ये एफ ऑफ एक्स और जी एक्स इस तरीके से ये कराएंगे भाई, ठीक है। अब देखो यहाँ से एफ एक्स क्या होगा, एफ एक्स आपका रूट एक्स है, जी एक्स आपका एक्स है, तो इसको क्या लिख दोगे एक्स बराबर three by two root, powers हैं वो ऐड हो जाएंगी सेम बेस है तो। और यहाँ से फोर्थ वाला यहाँ पे क्या आएगा एफ ऑफ और यहाँ से क्या लिखोगे डिवाइड फाइंड आउट करना है इसका, कुछ नहीं करना है भाई। यहाँ से देखो f of g x equal to यहाँ से एफ ऑफ एक्स लिख दो और यहाँ पे लिख दो जी एक्स। तो एफ, एफ एक्स कितना आपका यहाँ पे है एक्स और नीचे कितना है, रुकिएगा, एफ एक्स आपका क्या है अंडर रूट में एक्स है और नीचे कितना है जी एक्स कितना है एक्स है। तो ये आपके देखिएगा कि हमने एडिशन मल्टीप्लिकेशन सब्ट्रैक्शन ये सब फाइंड आउट कर लिए।